मिर्च भी ऐसा ही ऑटोमेटिक इसमें डालते रहिए, थोड़ा थोड़ा अंदर जाता रहेगा और आपका एक घंटे में 25 से 30 किलो मिर्च आराम से पिस के निकलता रहेगा। ऐसा मसाले का कलर होता है सेम ऐसा ही निकलेगा और उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बरकरार रहेगी। इसमें देखोगे बिल्कुल गरम गरम हीट आ रही है, तो इन ट्राव में मैं अपना मसाला डाल दूंगा और इसको बंद करके इस तरीका से रख दूंगा।
जी। अच्छा सर, बात करूं तो इसमें कितने बड़े पाउच वगैरह पैक हो जाएंगे?
सर ये अलग अलग साइजेस का आता है।
ठीक है।
इसमें क्या होता है, कुछ होते हैं 10 ग्राम से लेके अलग, एक तो इस वाले साइज में 50 ग्राम से लेके 250 ग्राम तक का ये साइज का बनाता है।
इनसे हमारा घर जैसा संबंध बन चुका है, क्योंकि मशीन आज से नहीं करीब 2 साल पुराने हैं हमारे कस्टमर, 2 साल से लेते जा रहे हैं। हम इनकम तो फिक्स है, आप करीब 50 से 60 हज़ार कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। आप 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख आपकी मेहनत और आपकी लगन के हिसाब से है।
आदर आदाब, अभिनंदन, आभार। मैं हूं मानस और स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से SAFARNAMA में। दोस्तों, वीडियो होने वाली हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा जोरदार धमाकेदार वीडियो आज मैं आप लोगों के लिए फिर से लाया हूं। तो आज फिर से मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेहतरीन शानदार से बिजनेस के बारे में बताने वाला हूं, जिसको आप एक घर के एक छोटे से कमरे से स्टार्ट कर सकते हैं और महीने के आप लाखों लाख की आमदनी कर सकते हैं दोस्तों। तो आज फिर से मैं आप लोगों को लेकर के आया हूं hindustan food machinery पे, जहां पे आप लोग देखिए इस तरीके से आप लोगों को फूड रिलेटेड आइटम आप लोगों को सारा कुछ यहाँ पे बनाने का, पैकेजिंग का पूरा काम यहाँ पे मिल जाता है। और देखिए खुद की मैन्युफैक्चरिंग है तो आप लोगों को अलग अलग तरह की सारी मशीनरी यहाँ पर मिलने वाली है। और सबसे अच्छी बात है कि आपको सबसे रीजनेबल रेट में आप लोगों को ये मशीनरी यहाँ पर मिल जाती है। खुद की मैन्युफैक्चरिंग का फायदा आप लोगों को यही होने वाला है कि क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं सर से, देखते हैं आज के वीडियो में हमको कौन सा बिजनेस बता रहे हैं, कैसे आप लोग इसको स्टार्ट करेंगे, कितनी पूंजी होगी, कितनी कमाई होने वाली है, सारा कुछ बताता हूं आप लोगों को। तो दोस्तों hindustan food machinery से सर मेरे साथ हैं। नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
सर जी नमस्कार, बहुत बहुत बढ़िया।
तो सर आज की वीडियो में हम कौन से व्यापार, कौन से बिजनेस के बारे में बताने वाले अपने व्यूअर्स को?
देखिए आज का जो वीडियो है, आज का जो बिजनेस है वो सबसे इंटरेस्टेड होने वाला है, क्योंकि ये बिजनेस ऐसा है कि हर घर की ज़रूरत होती है।
जी। ओके,
ऐसा कोई घर नहीं होता जहां पर सब्जी नहीं बनती हो, खाना नहीं खाया जाता हो। तो उस खाने में जो ज़रूरत की पूर्ति होती है वो मसाले की होती है।
बिल्कुल जी।
आज जो हम आपको बताने वाले हो मसाले के प्लांट के बारे में बताने वाले हैं कि मसाला कैसे पिसता है और कैसे उसको मार्केट में लाया जाता है।
अच्छा जी।
सीधा खेतों से साबुत आते हैं, जैसे धनिया हो गया, मिर्ची हो गई, उनको ला करके उनका जो प्रोसेसिंग होती है वो कैसे होती है, वो सारा कुछ आज हम आपको दिखाने वाले हैं।
बिल्कुल, मतलब masala making और पैकेजिंग का पूरा काम आज हम आपको बताने वाले हैं।
हाँ जी, पूरा सिर्फ साबुत मसाले आते हैं, आपको जो लेने होंगे साबुत मसाले, फिर उनको कैसे पिसाई करनी है और कैसे उनको पैक करके मार्केट में सप्लाई करना है, उस चीज़ की सारी नॉलेज आज हम आपको देंगे।
अच्छा सर, मान लीजिए कोई मशीनरी लेकर के आपसे स्टार्ट करना चाहे व्यापार, तो मतलब कितनी पूंजी लगा सकता है, कितने अमाउंट से वो इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकता है?
हाँ जी, देखिए सबसे इंटरेस्टेड बात यही है कि इसमें सबसे कम पूंजी लगेगी और जो मुनाफा है वो सबसे ज़्यादा होगा।
सबसे आता है।
हाँ जी, देखिए सर, ये हमारे साबुत मसाले आप देख रहे होगे, सभी जगह मार्केट में साबुत मिल जाते हैं, लेकिन आजकल ऐसा कोई घर नहीं है जहाँ पर इनको पिसाई करते हो।
ओके जी।
ये डायरेक्ट ही आजकल पिसे पिसाई मिलते हैं।
बिल्कुल जी,
लोग बाग घर में मेहनत करने से बचते हैं, लेडीज अभी आजकल बहुत काम करना पसंद करती है, तो वो क्या करती है सीधा, हाँ, तो उनकी जो मेहनत को हम कम करने वाले हैं, उनके लिए हम बहुत ही फायदा करने वाले हैं।
बिल्कुल जी। मतलब काफ़ी आसान काम देखिए आप लोगों का इस तरीके से यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है।
सिर्फ इनको हम डायरेक्ट अपने आप पीस के देंगे, उनको सिर्फ उनको लेकर के और अपना सब्जी बना लेना है।
ठीक है,
तो ये साबुत मसाले हैं, ये डायरेक्ट खेतों से इस तरीके से आते हैं।
ओके जी
अभी देखो बरसात का मौसम है या सर्दियों में क्या है, इनमें मॉइस्चर होता है तो इनमें क्रंचीपन बहुत कम होता है।
जी, ठीक है,
तो इनका क्रंची बनाने के लिए हमारे पास जो सबसे फर्स्ट मशीन होती है ये होती है ओवन।
ठीक है जी,
ये अलग अलग वेराइटी में आता है। अगर आप शुरुआत करें तो सबसे छोटा वाला ये 6 ट्रे का ओवन है।
ठीक है,
इसमें इस मसाले को डाल दीजिए और इसमें आप मशीन को ऑन करोगे तो यहाँ पर टेम्परेचर स्टार्ट हो जाता है।
ओके
जितने डिग्री सेल्सियस पर आप इसको सेट करोगे उतने पर ये ऑटोमेटिक काम करना शुरू कर देगी और आपके मसाले का जो मॉइस्चर है यानी कि नमी है वो निकल जाएगी। इसमें देखोगे बिल्कुल गरम गरम हीट आ रही है। तो इन ट्राव में मैं अपना मसाला डाल दूंगा और इसको बंद करके इस तरीके से रख दूंगा और 5 से 10 मिनट में इसका जितना भी मॉइस्चर है मसाले का वो सब निकल जाएगा।
जी
ओवन के अंदर इस तरीके की ये ट्रे होती है, इन ट्रे में हम अपना मसाला इस तरीके से लेंगे और हर ट्रे में सजा देंगे।
जी, ओके। मतलब 6 ट्रे दे रखी है दोस्तों इस तरीके से।
हाँ जी,
देखिए 6 लेवल में आप लोग मतलब रॉ मसाला आप लोग ऐसे डाल सकते हैं इसके अंदर।
ये अलग अलग वैरायटी में आता है।
ठीक है जी
जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, इस तरीके से ट्रे में हमने अपना साबुत मसाला लगा दिया है।
जी।
अब ये हम अपना ओवन खोलेंगे और इसके अंदर हमारा ये ट्रे इस तरीके से लग जाएंगी।
और इसमें सारी ट्रे लगा देंगे। सर क्वांटिटी की बात करूं तो कितने क्वांटिटी इसमें एक बार में हो जाएगा?
देखिए सबसे ज़्यादा वजन जो होता है वो हल्दी में होता है, तो हल्दी एक ट्रे में आपका करीब 2 किलो के आसपास आएगी, यानी कि एक बैच में 10 से 12 किलो आएगी।
जी ठीक है,
धनिया आपका 7 से 8 किलो आएगा, लेकिन मिर्च आपकी 4 से 5 किलो मैक्सिमम आएगी, क्योंकि मिर्च बहुत लाइट वेट है।
जी।
और हम इसको इस तरीके से लगा के हमारा सिर्फ मशीन चालू कर देना है और अपने आप 10 मिनट के बाद हमारा बैच तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हो हमारा ये ओवन में जो है जितना भी मॉइस्चर था वो निकल चुका है, गरम गरम हीट आ रही है। आप मसाला देखोगे बिल्कुल गरम गरम है ये अभी।
अच्छा, क्रिस्पी हो चुका है यहाँ पर, क्या बात है जी, बिल्कुल
हाँ जी, ये देखिए आप, बिल्कुल सारा क्रिस्पी है ये बिल्कुल। अब हम इसको सिर्फ पिसाई के लिए ले जाते हैं। किस तरीके से इसकी पिसाई होगी वो हम आपका अगला प्रोसेस दिखाएंगे।
ठीक है
ये हमारा ड्राई हो चुका है सारा मसाला।
जी,
मसाले जितने भी आते हैं हमारा हल्दी, धनिया, मिर्च, जो साबुत मसाले, जो गरम मसाले बोलते हैं, वो सारा आप मसाला इसमें पीस सकते हो इस मशीन के द्वारा। और जिसका मॉइस्चर निकालना होता है इसमें हमारा मॉइस्चर निकलेगा और इसमें हमारी पिसाई होगी।
ठीक है जी
ये हमारा ये है धनिया। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारा साबुत धनिया है जिसकी हम इस मशीन के द्वारा पिसाई कर रहे हैं।
जी।
ये इस तरीके से थोड़ा थोड़ा धनिया जाता रहता है अंदर और अपना जिस अकॉर्डिंग हमको थिकनेस रखनी है पाउडर की उसके हिसाब से मसाला हमारा पिसकर निकलता रहता है। और एक घंटे में इसकी जो प्रोडक्शन क्षमता है हमारी 30 kg है। 30 kg एक घंटे में हम बड़े आराम से मसाला पीस सकते हैं।
मतलब बारीक मोटा जैसा आप पीसना चाहे वैसा पीस सकते हैं।
हाँ,
अच्छा सर, ये जो पाइप जा रही है ये पूरा हमारा जो है
इसमें ये ब्लोअर सिस्टम लगा हुआ है। जब मसाला पिसता है तो ब्लोअर के थ्रू अपना फाइनल कोई भी आप बॉक्स रखोगे या जो अपना जिसमें भी आपको फाइनल आउटपुट लेना है उसमें आप रख सकते हो।
क्या बात है दोस्तों, देख सकते हैं इस तरीके से हमने यहाँ पे पैकेट लगा रखा है और देख सकते हैं इसके अंदर पूरा मसाला भर रहा है, मतलब काफ़ी बारीक आप लोगों का जो एंड प्रोडक्ट है वो यहाँ पर तैयार हो रहा है, ये देख सकते हैं।
हाँ जी, और दूसरा बेनिफिट ये है ब्लोअर का कि जब आप मसाला पीसते हो तो हैंड टू हैंड ठंडा होकर निकलता है, तो उससे ये बेनिफिट होता है तो उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बनी रहती है। और दूसरा बेनिफिट होता है वो कलर उसका चेंज नहीं होता है, जैसा मसाले का कलर होता है सेम ऐसा ही निकलेगा और उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बरकरार रहेगी आपकी, इसलिए ब्लोअर का बेनिफिट होता है।
अच्छा
जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारा मसाला पीस कर रेडी हो चुका है।
अच्छा, धनिया पिस गई यहाँ पे सारी, क्या बात है।
हाँ जी, ये सारा धनिया पिस हुआ है। आपको धनिया की मोटाई कितनी रखनी है वो आपकी चॉइसेबल है, आपको जितने मोटे ही पतला रखना है, इसमें जाली लगती है, ऐसी जाली लगा दीजिए, उतना ही मोटा और उतना ही अपना महीन निकलेगा।
अच्छा जी, अच्छा सर प्रोडक्शन की बात करूँ तो जैसे मान लीजिए 1 घंटे कोई मशीन चले तो कितना मसाला ही पीस देगी ये?
हम हाँ जी, ये मशीन 1 घंटे में आपका 30 केजी धनिया पीस कर निकाल देगी आपका।
अच्छा, 30 केजी निकाल देगी।
हाँ जी, बाकी इससे बड़े बड़े वेरिएंट भी आते हैं, लेकिन ये सबसे छोटी मशीन है जो आपका 1 घंटे में 30 केजी। और इसकी सबसे मेन जो खासियत वो ये है कि ये सिंगल फेस की मशीन है, आपके घर की जो बिजली है उसी पे चल जाएगी ये। अब जैसा हमने धनिया पीस कर दिखाया था आपको, ऐसा ही सेम हमको अपना मसाला जो पीसना है मिर्च पीस सकते हो। मिर्च भी ऐसा ही ऑटोमेटिक इसमें डालते रहिए, थोड़ा थोड़ा अंदर जाता रहेगा और आपका 1 घंटे में 25 से 30 किलो मिर्च आराम से पीस कर निकलता रहेगा। और ऐसा ही यही दोबारा सेम ब्लोअर के थ्रू आपका फाइनल आउटपुट निकलता रहेगा।
मतलब सेम मशीन में हम देखिए दोस्तों इस तरीके से आप मिर्च पीस करके दिखा रहे हैं। और सर इसमें भी अगर मैं जाली की बात करूं तो सेम जाली रहेगी, इसमें भी थिकनेस हम बढ़ा घटा सकते हैं।
हाँ जी, हाँ देखो वो तो चॉइसेबल है, आपको जितना मोटा या बारीक मसाला पीसना है उस हिसाब से आप अपनी जाली लगा सकते हो और अपना मसाला ले सकते
बिल्कुल दोस्तों देखते हैं कितनी कॉम्पैक्ट सी छोटी सी देखिए इस तरीके से मशीन आप लोगों को देखिए यहाँ पर पूरी आप लोगों को ये पूरी हम दिखा रहे हैं। मतलब कहा जाए सर तो एक छोटे से कमरे से ये पूरा सेटअप आप लोगों को मसाला पीसने वाला लग सकता है।
हो। हाँ जी, जैसा कि आप देख सकते हो 2x2 की एक छोटी सी मशीन है और नॉर्मल सिंगल फेज के कनेक्शन पे चल सकती है, तो आप कहीं भी इसको रख करके अपना काम शुरू कर सकते हो।
ओके, और इसकी प्रोडक्शन होने वाली है सेम।
हाँ जी, प्रोडक्शन सेम होती है। और दूसरा इसमें बेनिफिट ये है, आप केवल ज़रूरी नहीं कि मिर्च और धनिया पीसो, इसमें आप कोई आयुर्वेदिक पाउडर पीसना वो भी पीस सकते हो, चाहे आपको साबुत मसाले जैसे गरम मसाले होते हैं वो पीस सकते हो, चाहे आप हल्दी पीस सकते हो। इसमें तो सैकड़ों तरह के मसाले होते हैं जो आप इसमें एक ही मशीन से पीस सकते हो। क्या आप देख सकते हो ये हमारा धनिया पीस चुका है और ये हमारी मिर्च है।
जी।
हमने केवल आपको दिखाने के पर्पज से मिर्च पीसी थी। मिर्च में क्या था, वो साबुत साबुत डंठे थे जिसकी वजह से थोड़ा थोड़ा आपको दिख रहा है व्हाइटनेस से दिख रहा होगा।
ओके,
जब आप प्योर मिर्च पीसोगे तो आपका प्योर लाल मिर्च निकलेगा और ये आपका प्योर धनिया है इस तरीके से।
बिल्कुल जी, क्या बात है दोस्तों, देखते हैं कितना बारीक देखिए मसाला आप लोगों का पिस चुका है। लाल मिर्च ये है और धनिया पाउडर आप लोगों को देखिए इस तरीके से होने वाला है।
पीसने के बाद जो हमारा मसाला रेडी हुआ है, अब उसको अगर ऐसे लूज में बेचते हो तो उसमें क्वालिटी नहीं दिखती, लोगों को नहीं पता होता कि ये क्वालिटी है या नहीं है।
बिल्कुल जी।
जब उसको आप एक ब्रांड में पैक करोगे, पाउच में अच्छे से पैक करोगे, तो वो ऑटोमेटिक ही आपको देखने में अच्छा लगेगा, तो कस्टमर सोचेगा हाँ भाई अच्छा एक बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है।
तो दोस्तों देखते हैं इस तरीके से देखिए पाउच पैक कर रहे हैं हम जी।
अब ये हमारा प्रोडक्ट जो है पाउच packing machine में पैक होगा। ये हमारा माल हॉपर में जा रहा है, आप देख सकते हो।
ओके, अच्छा, इस तरीके से देखिए जो भी आप लोगों का मसाला है आप ऊपर से इसमें डालते हैं और यहाँ पर हम लगाएंगे सर रोल।
हाँ, हॉपर में जी हाँ जी, एक बार इकट्ठा हॉपर में माल डालने के बाद जो आप अपने ब्रांड की पन्नी में पैक करना चाहते हो वो पन्नी इस तरीका से अपना मशीन में लग जाती है और सीधा मशीन को चालू करते ही हर पाउच में अपना प्रोडक्ट ऑटोमेटिक वजन होकर के पैक होना शुरू हो जाता है।
दोस्तों देखते हैं इस तरीके से देखिए pouch packing machine ये पूरी आप लोगों को मिलने वाले, मतलब इसमें सारा काम ऑटोमेटिक हो जाएगा।
हाँ जी, आप इसकी क्षमता जो होती है मिनिमम आप 20 ग्राम से लेकर 250 ग्राम तक एक ही मशीन में आप पैक कर सकते हो और एक घंटे में आपका 2000 पाउच बनाएगी।
ठीक है।
अब आप खुले में आप उनको मैनुअल पैक करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा।
अच्छा जी
जब आप मशीन से उसका सर्विस लेते हो तो आपको एक घंटे में 2000 पाउच का प्रोडक्शन होने को मिलेगा। और मेन खासियत जो है आपका 10 ग्राम से लेकर 250 ग्राम तक एक ही मशीन आपका पैक कर पा रही है।
दोस्तों देखते हैं इस तरीके से देखिए रोल लगा हुआ रहेगा, जो मसाला आप पैक करेंगे उसकी पैकेजिंग पूरी ब्रांडिंग आप यहाँ पे करवा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए आप लोगों के पूरे पाउच बन करके तैयार होने वाले हैं। पूरा आप लोगों का जितना भी क्वांटिटी का आप इसमें सेट कर देंगे उसके हिसाब से आप लोगों का पूरा पाउच यहाँ पे बन करके रेडी हो जाएगा, हर मसाले का अलग अलग। सर मान लीजिए जैसे हम ये पैकेजिंग वगैरह दिखा रहे हैं तो इसकी कोई ब्रांडिंग वगैरह कराना चाहे तो ये कहाँ से होगा?
हाँ जी, हाँ जी, वो भी देखो कस्टमर अननोन होता है, उनको मालूम नहीं होता कि हम मशीन तो ले लें फिर हमको रॉ मटेरियल कहाँ से मिलेगा या पन्नी हम कहाँ से छपवाएं।
जी जी जी।
तो सारी सुविधा हम आपको देने वाले हैं। जो भी कस्टमर हमसे जुड़ेगा उसको अपने ब्रांड की पन्नी बनवानी है तो उसके ब्रांड की पन्नी बनवा कर हम ही देंगे आप उनको।
तो दोस्तों देखते हैं कितनी हैवी आप लोगों को देखिए इस तरीके से मशीनरी सर के पास यहाँ पे मिलने वाली है और देख सकते हैं कितना फास्ट यहाँ पे देखिए पूरा प्रोडक्शन हो रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों का मतलब मसाला पीसने से लेकर के पैकेजिंग का पूरा काम आप लोग सर से मशीन लेकर के यहाँ पे कर सकते हैं। मतलब एक छोटे से कमरे से आप लोगों का देखिए इस तरीके से बिजनेस स्टार्टअप हो जाएगा।
मशीन में फंक्शन डालना होता है, हम इस पीएलसी के अंदर डालते हैं। जैसे अभी हमने इसमें देखा है कि 8 का फंक्शन है, ये टाइमर बटन हमने दबाया तो बैच काउंट में 8 लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ऑटोमेटिक 8-8 की लड़ी आपकी बनेगी।
ठीक है। ठीक है,
अगर हम इसको माइनस करते हैं, जितना हम कम कर देंगे, अभी मैंने ये 1 पे करा है तो ऑटोमेटिक आपका सिंगल सिंगल पाउच बन के निकलेगा।
ओके।
अभी मैं इसको प्लस करिया यानी कि 11 लिखा रहा है तो आपकी ऑटोमेटिक 11 पे लड़ी कटेगी।
मतलब स्पीड इंक्रीज और डिक्रीज बेसिकली यहाँ से कर सकते हैं।
हाँ जी,
और ये सारे स्विचेस दे रखे हैं, ये देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से।
हाँ, ये टेम्परेचर सेट करना होता है पाउच के थिकनेस के अकॉर्डिंग और उस हिसाब से पाउच प्रॉपर सील होता है और आपका पैक होता है माल।
ठीक है।
जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ये भाई साहब हमारे सासाराम बिहार से आए हुए हैं और आप डायरेक्ट इनसे हमारे बारे में बात कर सकते हो, कैसी हमारी इनसे मशीन है और क्या इन्होंने लिया है।
मैंने 3-4 फैक्ट्रियाँ ट्राई की।
अच्छा
सागिर भाई की व्यवहार बिहेव और प्राइस बजट भी सही है, सब चीज़ सही लगा, इसलिए मैं सेटअप लेके जा रहा हूँ यहाँ से खरीद के।
अच्छा, और पहले भी आपने मशीन लगा रखी है सर यहाँ की?
हाँ, बहुत लगा रखी है और 2-3 मशीन की मैंने ऑर्डर भी दे रखी है सागिर भाई को।
अच्छा जी, ओके।
इनसे हमारा घर जैसा संबंध बन चुका है क्योंकि मशीन आज से नहीं करीब 2 साल पुराने हैं हमारे कस्टमर, 2 साल से लेते जा रहे हैं और अभी इनका करंट में आज जो मशीन जा रहा है वो पाउच पैकेजिंग का जा रहा है। इसके बाद इनको और 2-3 मशीन जाने वाली है तो जिनका एडवांस मैंने ले चुका हूँ। तो हमारे आपसी सहमत इतनी अच्छी बनी हुई है कि मशीन हमारी बार बार जाती रहती है।
मतलब बात करूँ सर तो ऑल ओवर इंडिया की मशीन जाती रहती है, लोग मंगाते रहते हैं।
देखो सर काफ़ी जगह कंपनियों में गए थे, लेकिन आप खुद सुन सकते हो कि इनको कैसा लगा है।
हाँ, मैंने 4-5 कंपनियां ट्राई की, सबसे अच्छी हमें साहिल भाई की व्यवहार और इनकी रेट प्राइस वो, हाँ वो अच्छी लगी।
मतलब क्वालिटी आपको मशीन की बेटर लगी और रेट भी आपको बढ़िया मिल गया यहाँ पर।
हाँ, मैंने ट्रायल करके चला के सबसे सेटिस्फाई हूँ, सब मशीन लेके जा रहा हूँ।
तो मान लीजिए अगर इस सेटअप को लगा करके कोई बिजनेस या व्यापार शुरू करना चाहता है तो कितने अमाउंट से, कितनी पूंजी से वो इस काम को कर सकता है?
देखिए, अगर कोई शुरुआत ही कर रहा है अपने घर बैठे तो छोटी छोटी सी 3 मशीन आपको लेनी है सिर्फ।
जी, जो हमने दिखाई।
एक अपना, हाँ, ये मसाले जो है आपका इसका मॉइस्चर निकालने के लिए मात्र इसकी जो कीमत है 45 से 50 हज़ार रुपये है।
ठीक है,
उसके बाद अपना मसाला पीसने की मशीन है जिसको पल्पराइजर मशीन बोलते हैं, सबसे छोटी वाली है जो आपका 30 kg एक घंटे में पीसेगी, उसकी भी कीमत आपकी 45 से 50 हज़ार रुपये है।
ठीक है,
यानी 1 लाख रुपए में आपका मसाले का मशीन आने वाली है। आप उसको होलसेल में भी काम शुरू कर सकते हो। अगर आपके पास और थोड़ा बजट है तो आप इस तरीके से 1.5 लाख रुपए की मशीन लेकर के उसको अपने ब्रांडिंग में पैक कर सकते हो। तो यानी कि आपका 2.5 से 3 लाख रुपए में आपका बिजनेस शुरू हो सकता है। देखिए, कोई भी होलसेलर वाला होता है जब उसको माल बेचता है तो 50 पैसे पर पाउच प्रॉफिट तो लेता ही है।
अच्छा जी,
जब उसको आप मैन्युफैक्चरिंग करोगे, मान लो आपका 150 रुपये किलो भी मसाला आ रहा है, जब उसको आप पिसाई करके 10 रुपये किलो का प्रॉफिट मार्जिन भी रखोगे और मशीन की जो क्षमता है हमारी 30 किलो एक घंटे में पीसती है।
ठीक है,
अगर 10 घंटे में आपका 300 किलो मसाला पिसा, 10 रुपये किलो के हिसाब से आपका 3000 रुपये पर डे का प्रॉफिट मार्जिन होता है।
अच्छा,
आप 3000 ना काट के 2000 पर डे का भी प्रॉफिट करते हो तो आपका 60,000 रुपये पर मंथ हो जाता है। तो आप 60 से 70 हज़ार रुपये सिंगल अपना घर पे बैठे ही भी आप अर्निंग कर सकते हो इससे।
मतलब कहा जाए तो अगर आदमी मेहनत करे तो लाखों रुपए भी इससे कमा सकता है।
हाँ जी, बाकी प्रोडक्शन बढ़ती है, आप मशीनें इंक्रीज कीजिए, अपना इनकम इंक्रीज कीजिए।
जी
बाकी जो शुरुआत है आपका सिंगल फेज की मशीनें होती है, आपको ना ही कोई अलग से कनेक्शन लेने की जरूरत है, ना ही कोई बड़ा स्पेस लेने की जरूरत है। आप घर बैठे भी छोटे से कमरे से अपना काम शुरू कर सकते हो और 60 से 70 हज़ार रुपये का यूजली आप प्रॉफिट अपना कमा सकते हो।
दोस्तों देख सकते हैं, मतलब काफ़ी हाई प्रॉफिटेबल देखिए आप लोगों का बिजनेस यहाँ पे स्टार्टअप होने वाला है। मिनिमम से मिनिमम मार्जिन आप लोगों का एक पाउच है 50 पैसे, और अगर आप 1 किलो बेचते हैं तो मिनिमम से मिनिमम मार्जिन आप लोगों का 10 रुपए के आसपास का निकलने वाला है। अगर आप इसको होलसेल में कहीं पर भी बेचिए तो आप इजीली कमा सकते हैं।
मसाले में यही बेनिफिट है कि बहुत से लोग होलसेल में भी लूज में मसाला बेच देते हैं और दूसरा आप अपने ब्रांडिंग के हिसाब से पैक करके बेच सकते हो। दोनों ही तरीके से आपकी कमाई होने वाली है। और सबसे बड़ा बेनिफिट है, ऐसा कोई घर नहीं है जहां पर मसाले की डिमांड नहीं हो।
बिल्कुल दोस्तों देख सकते हैं 2 से 2.5 लाख 3 लाख रुपए आप लगाइए और घर बैठे आप लोगों का देखिए एक छोटा सा लघु उद्योग का काम शुरू हो सकता है और उससे आप महीने के आप ये मान लो मतलब 80-90 हज़ार से लेकर के 1-1.25 लाख रुपए आप आराम से इससे कमा सकते हैं।
मिनिमम इनकम तो फिक्स है, आप करीब 50 से 60 हज़ार कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। आप 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख आपकी मेहनत और आपकी लगन के हिसाब से है। हमारे पास फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड आपको काफ़ी वैरायटी की मशीनें मिलेंगी। जैसे कि आप देख सकते हो ये मसाला फ्लेवरिंग मशीन है।
जी।
आप कुरकुरा, चिप्स, नमकीन कोई भी प्रोडक्ट बनाते हो तो इसमें ऑटोमेटिक मसाला कोटिंग हो जाता है, यानी कि मसाले का फ्लेवरिंग हो जाती है।
ये मशीन आप देख रहे होंगे, ये लंबी सी, ये रोस्टिंग मशीन है। जो भी स्नैक्स आइटम जैसे आपका पफ, रिंग बॉल, जो भी पफ आइटम बनते हैं वो इस मशीन से रोस्ट होता है।
ओके,
ये रोस्ट करने, क्योंकि जो प्रोडक्ट बनता है वो फ्राई नहीं होता, इस मशीन के द्वारा रोस्ट होता है और रोस्ट होने के बाद अपना मसाला फ्लेवरिंग होगा।
बिल्कुल ठीक है।
ये हमारा एक्सट्रूडर मशीन है, जो एक ही मशीन आपका 10 से 15 तरह का प्रोडक्ट बनाती है। इसमें हम अलग अलग तरह की डाइयाँ लगाते हैं, यहाँ पर हमारी डाई लग जाती है और जैसा भी डाई लगाओगे वो प्रोडक्ट इसमें बनना शुरू हो जाता है। और आप देख सकते हो ये मसाला फ्लेवरिंग के हमारे पास काफ़ी स्टॉक है। ये हमारे पास सबसे यूनिक मशीन है, इलेक्ट्रिक फ्रायर मशीन। देख सकते हो ये आपका बेसन गूंथने की मशीन है, जो बेसन नमकीन बनती है तो बेसन को गूंथने का काम करेगी। ये हमारे पास नमकीन मेकिंग मशीन है, जो नमकीन प्रोडक्ट बनाती है। आपका आलू छीलने की मशीन है, जो आलू पटेटो होते हैं उनको छीलने का काम करती है। ये हाइड्रो होते हैं जो एक्स्ट्रा पानी को निकालने के लिए काम में आती है। और ये हमारे पास है पटेटो स्लाइसर मशीन, जो चिप्स काटती है।
तो दोस्तों देख सकते हैं इस तरीके से देखिए फूड से रिलेटेड आप लोगों को प्रोडक्ट बनाने की, पैकेजिंग से हर तरह की रिलेटेड आप लोगों को मशीनरी सर के पास यहाँ पर hindustan food machinery से मिलने वाली है। तो सर मान लीजिए अगर कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहे या मशीन लेना चाहे तो कैसे कांटेक्ट करें?
देखिए हमारा जो एड्रेस है नोएडा Sector 10 में A79 है।
जी।
A79 में आप हमें कॉल करके कभी भी आ सकते हो, या आप कहीं अदर स्टेट में हो तो हमारा जो नियरेस्ट स्टेशन होता है वो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन है, वहाँ से सीधे मेट्रो आती है, या आप कैब के द्वारा भी आ सकते हो नोएडा Sector 10। और नोएडा Sector 10 में A79 अपनी फैक्ट्री नंबर है।
और अगर मान लीजिए कोई ना आए सर, कोई घर बैठे ही मंगवाना चाहे तो भी मंगवा सकता है?
हाँ जी, तो एक बार आप हमें इस तरीका से और फोन पर वीडियो कॉल पर हमारा सारा कुछ देख सकते हो, मशीन की क्वालिटी देख सकते हो, उसके बाद आप अपना ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो, तो वो भी ऑप्शन हमारे पास मिलेगा आपको।
जी।